नमस्कार दोस्तों, मैं हूं manoj rai. आज हम बात करेंगे हरड़ के बारे में। हिंदी में इसे हरड़, हर्रे, हरर, संस्कृत में अभया, अव्यथा, पथ्या, कायस्थत, पूतना, हरितकी, हेमवती, चेत चेताकी, श्रेयसी, शिवा और इसका बॉटनिकल नेम है terminaliachebula. यह आयुर्वेद की प्रधान औषधि है। इसमें हरितकी भय को हरने वाली होती है। हरड़, जिसे हरितकी भी कहा जाता है, एक प्रसिद्ध जड़ी बूटी है। यह त्रिफला में पाए जाने वाले तीन फलों में से एक है। भारत में इसका इस्तेमाल घरेलू उपचार के तौर पर बहुत किया जाता है। आयुर्वेद में तो कई चमत्कारिक फायदे बताए गए हैं। दरअसल इसे त्रिदोषनाशक औषधि माना जाता है। यह पित्त के संतुलन को तो बनाए रखता ही है, साथ ही यह कफ और वात संतुलन को भी बनाकर रखता है। कई बीमारियों में इसे बेहद ही फायदेमंद माना जाता है, जिसमें पाचन से जुड़ी समस्याएं भी शामिल हैं। हरड़ के फायदे। नियमित रूप से हरड़ का सेवन आपको पाचन तंत्र को सुधारता है। इसे गैस, अपच और कब्ज जैसी पेट की कई समस्याओं में लाभदायक माना गया है। एक कप गर्म पानी में एक से तीन ग्राम हरड़ का सेवन आपको पाचन संबंधी परेशानियों से राहत देता है। हरड़ का सेवन उल्टी में भी राहत देता है। उल्टी जैसा महसूस हो रहा हो तो हरड़ का सेवन हम हरड़ चूर्ण शहद में मिलाकर लेने से उल्टी की समस्या दूर हो जाएगी। दस्त में भी यह लाभकारी है। आप दस्त होने पर हरड़ की चटनी बनाकर खा सकते हैं, इससे आराम मिलेगा। बवासीर की समस्या में भी हरड़ का इस्तेमाल बहुत फायदेमंद होता है। यह बवासीर में होने वाले दर्द को कम करके और रक्त स्राव को रोकने में मदद करता है। नियमित रूप से इसका इस्तेमाल आसानी से मल त्यागने में उपयोगी होता है। हरड़ को गर्म पानी में पहले उबाल लें, फिर ठंडा होने के उपरांत उसको लेना चाहिए। वजन घटाने में भी हरड़ काफ़ी लाभदायक होता है। इसके अलावा दिल के रोगों से बचने के लिए नियमित रूप से इसका सेवन करें। ब्लड शुगर का स्तर भी नियमित बनाए रखने के लिए हरड़ का सेवन किया जा सकता है। इसका उपयोग सिर दर्द और बदन दर्द आदि में किया जाता है। हरड़ के हरड़ का काढ़ा त्वचा संबंधी एलर्जी में लाभकारी है। हरड़ के फल को पानी में उबालकर काढ़ा बनाएं और इसका सेवन दिन में दो बार नियमित रूप से करने पर जल्दी ही आराम मिल जाता है। एलर्जी से प्रभावित स्थान की हम इसके काढ़े से धुलाई भी कर सकते हैं। फंगल एलर्जी या संक्रमण होने पर हरड़ के फल और हल्दी से तैयार लेप प्रभावित भाग पर दिन में दो बार लगाएं। त्वचा के पूरी तरह सामान्य होने तक इसका लेप जारी रखें तो यह जल्दी ठीक हो जाता है।
मुंह की सूजन, यदि मुंह में सूजन है तो हरड़ के काढ़ा बनाकर हम उसके गरारे करने से हमें फ़ायदा मिलता है। हरड़ का पेस्ट पतले छाछ या के साथ मिलाकर गरारे करने से मसूड़ों की सूजन में भी बहुत आराम मिल जाता है। हरड़ का चूर्ण दांत पर लगाने से भी तकलीफ कम होती है। हरड़ स्वास्थ्यवर्धक टॉनिक होता है, जिसके प्रयोग से बाल काले, चमकीले और आकर्षक दिखते हैं। तेल में उबालकर हरड़ पूरी तरह घुलने तक लेप बनाएं और इसे बालों में लगाएं या फिर प्रतिदिन तीन से पाँच ग्राम हरड़ पाउडर एक गिलास पानी के साथ सेवन करें। हरड़ का पल्प कब्ज से राहत दिलाने में भी गुणकारी होता है। इस पल्प को चुटकी भर नमक के साथ खाएं या फिर आधा ग्राम लौंग अथवा दालचीनी के साथ इसका सेवन करें। हरड़ का नियमित रूप से सेवन वजन कम करने में सहायक है। यह पाचन में सहायक होने के साथ गैस, एसिडिटी और अन्य समस्याओं से राहत देती है और धीरे-धीरे मोटापा कम करती है। हरितकी को हम किस मौसम में किसके साथ खाएं तो यह बहुत फायदेमंद करती है। तो हरितकी नमक के साथ सेवन करने से कफ रोगों को दूर करती है। शक्कर के साथ यदि हम हरितकी या हरड़ खाते हैं तो यह पित्त को कम करती है। यदि हम घी के साथ इसका सेवन करते हैं तो वात विकारों को और गुड़ के साथ यदि हम सेवन करते हैं तो सब रोगों को दूर करती है। जो हरड़ का सेवन करना चाहते हैं उन्हें वर्षा ऋतु में नमक से, शरद ऋतु में शक्कर से, हेमंत में सौंठ से, शिशिर में पिपली के साथ, बसंत ऋतु में मधु के साथ और ग्रीष्म ऋतु में गुड़ के साथ हरड़ का सेवन करना चाहिए। हरितकी किसे नहीं खानी चाहिए? तो कमजोर व्यक्ति जिसकी पित्त प्रकृति अधिक हो, गर्भवती महिला है, उसे नहीं खाना चाहिए। अजीर्ण के रोगी को, भूखे रूखे जो पदार्थ का सेवन करता है उसे नहीं खाना चाहिए। अधिक मैथुन करने वाले व्यक्ति को भी नहीं खाना चाहिए। शराब पीने वाले, मुख्य जो भूख प्यास तथा गर्मी से पीड़ित हैं, इन व्यक्तियों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए। और इसकी मात्रा है, यदि हम काढ़ा बनाते हैं तो 10 से 30 एम एल हम इसको ले सकते हैं और इसके चूर्ण की मात्रा है 2 ग्राम से 6 ग्राम तक। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली जान अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।